है सुना तू भट के मन को रह दिखाता है मैं भी खोया हूँ मुझे घर बुलाता है भगवान है कहा है तू नमस्कार मैं एक स्टुडेंट हूँ विकास पूरी में रहती हूँ इंडिया एक सर्कूलर कंट्री है यहां सबको अपना अपना रिलीजियन मानने का हक है बट अगर आप noise pollution की बात करेंगे तो कोई भी इंसा कितना परदाश करेगा सोनु निगम ने यह कमेंट बहुत सेहन करने के बाद ही बोला होगा हम सबको रिलीजियन रहने के साथ साथ इंस्यानियत भी दिखानी होगी यह जो आप अजान पड़ते हैं सुबह चार बज़े ही क्यों साथ बज़े क्यों नहीं साथ बज़े हम उठते हैं आठ बज़े ऑफिस जाते हैं यार हमें भी तो सोना हैं क्यों आखिर क्यों अरे बताओ मैं अथ मस्जिद के बारे में यह बोले जा रहा है यह वाजें वाजें Этот के सामने बज्रें नहीं था अब तो है क्यों हम उसका उपियोग नहीं करें नहीं करें हम उसका उपियोग अरे भाया, अल्ला हुली है, अल्ला हुली है, समझाओ इसे, समझाओ इसे, यहीन हिंदूआ को समझाओ अकपर के टाइम में तो लाइट नहीं थी, उसमें लोग नमाज पढ़ते थे, अजान होती थी जोगी तो संगीत सॉनने का मन करता है क्या आप सुभा बजे आप नहीं समझेंगे इन बातों को आप पढ़े लिखे इंसान होते हुए भी इस तरह की बाते करते हैं अच्छा कुछ यह बताईए आप सुबह चार वजे नम आजान पढ़ते हैं तो उससे महला डिस्टर्ब नहीं होते होंगे ना होते होंगे की नहीं बताईए अरे बताईए ना ही अला ही अला इला आप इस बातों को नहीं समझेंगे इस जो आपके जो यह दिमाग में यह खुप यात भड़ी बाते हैं मैं इन बातों मेरा नावाज का टाइम हो गया है मेरा समय हो गया है नावाज का मैं अल्ला ही अल्ला से आए पूछ के आपको बताता हूँ मैं अल्ला के पास जा रहा हूँ आपके समान के जवाब मेरे पास नहीं मेरे जिकर का जुबाँ पे सुवाद रखना दिल के संदुकों में लो, लिल्ला जी भी गए, अल्ला के बास